प्रदेश में कांग्रेस कार्यकारी अध्यक्षों की नियुक्ति पर कैबिनेट मंत्री रोहित ठाकुर ने बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इस फैसले का स्वागत करते हैं, दोनों का संगठन में लंबा अनुभव का लाभ मिलेगा। शिमला संसदीय क्षेत्र की बैठक पर रोहित ठाकुर ने कहा कि कोई भी चुनाव आसान नहीं होता। इस सीट पर कांग्रेस पार्टी का भावनात्मक जुड़ाव भी रहा है। कांग्रेस के पास शिमला सीट में 17 में से 13 विधायक हैं। शिमला संसदीय सीट की बात हो रही है, जहां पूर्व के चुनावों में कभी कमी रही है, उन कमियों को जरूर दूर किया जाएगा।
स्वागत करते हैं कि दो हमारे जो माननीय विधायक हैं और जिनका बड़ा एक्सपीरियंस संगठन में रहा है, उनको एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी जा रही है। और आप जानते ही हैं कि हमारा लोकसभा का जो बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव है पार्टी के लिए, और ऐसे समय में इनको जिम्मेदारी दी जा रही है। हमें पूर्ण आशा है कि ये भरपूर, मैं समझता हूँ, मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे और इसके मैं समझता हूँ बहुत सार्थक परिणाम आने वाले लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेंगे। नहीं, आसान चुनाव कभी नहीं होता। और लोकसभा के चुनाव की जहां तक बात आती है, शिमला का एक अपना संसदीय क्षेत्र का इतिहास रहा है और कांग्रेस पार्टी के साथ एक भावनात्मक संबंध है। हमारे जो शीर्ष नेता चाहे अतीत में रहे हो, चाहे उसमें हम हिमाचल निर्माता डॉक्टर यशवंत सिंह परमार की बात करें, चाहे हम ठाकुर रामलाल जी की बात करें, वीरभद्र सिंह जी की बात करें, जिन्होंने प्रदेश का नेतृत्व किया है, इनका संबंध इस संसदीय क्षेत्र से रहा है। और हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि 2024 के चुनाव में हमारा कांग्रेस पार्टी का परचम यहाँ लहराए और जो गत 3 चुनाव से यहाँ हमारे को आशा के स्वरूप सफलता नहीं मिल पाई है, सभी कारणों को पीछे रखते हुए एकजुट होकर सभी कार्यकर्ता मेहनत करेंगे। और जो 22 में भी मैं समझता हूँ 17 में से 13 जगह कांग्रेस पार्टी ने यहाँ पर जीत हासिल की है, उसको ही मैं समझता हूँ 24 में भी वो फॉलो हो, उसका अनुसरण हो, इसके लिए पूरा प्रयास किया जाएगा। और जो सीटें हमने हारी भी हैं, उन सभी सीटों में लगभग मैं समझता हूँ नंबर 2 पे विशेषकर जहाँ से निर्दलीय आए हैं वहाँ पर कांग्रेस पार्टी नंबर 2 पे रही है। नालागढ़ का उदाहरण आपके समक्ष है। हम सभी कार्यकर्ता एक होकर, मैं समझता हूँ सभी कार्यकर्ता प्रत्याशी के रूप में कार्य करके यहाँ पर निश्चित रूप में एक मैं समझता हूँ कांग्रेस पार्टी का परचम लहराएगा।
हिमाचल कांग्रेस में एक बार फिर से पार्टी आला कमान ने कार्यकारी अध्यक्षों की नियुक्ति कर दी है। संजय अवस्थी जो मुख्यमंत्री के बेहद करीबी हैं, सीपीएस हैं राज्य सरकार में, उन्हें कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। और चंद्रशेखर जो एकमात्र विधायक हैं मंडी जिला से, तो उन्हें भी कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। हालांकि चुनावों से पहले शुरू हुई है, विधानसभा चुनावों से पहले शुरू हुई ये रिवायत जो है ज़्यादा कामयाब होती हुई नहीं दिखी थी, क्योंकि जो उस वक्त जो चार कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए थे, जिनमें राजेंद्र राणा का नाम था, पवन काजल का नाम था, हर्ष महाजन का नाम था, वो तो सब अब भाजपा में चले गए हैं, भाजपा के हो गए हैं। और जो विनय कुमार जो चौथे थे जो रेणुका से विधायक हैं वो वर्तमान में अब संवैधानिक पद पर हैं। तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी का जो ये मूव है उसको कई तरीके से देखा जा सकता है। पार्टी की प्रदेशाध्यक्ष हैं प्रतिभा सिंह और जिस तरह की सूचनाएं निकल कर आ रही हैं कि वही लोकसभा का चुनाव लड़ेंगी, पार्टी आला कमान ने भी उन्हें कहा है। तो ऐसे में पार्टी किस तरह से चलेगी इसको देखते हुए ये कदम उठाया गया है और इसमें भी बैलेंस बनाया है पार्टी आला कमान ने कि पार्टी इस दौरान कैसे चलेगी। खासकर मंडी की अगर हम बात करें, मंडी में सबसे ज्यादा मुश्किल जो है कांग्रेस के सामने ये है कि कैडर जो है अभी मायूस पड़ा हुआ है और उसमें जान डालने के लिए कोई ऐसा व्यक्ति होना चाहिए जिस पर सभी को भरोसा हो। तो चंद्रशेखर लंबे समय से पार्टी से जुड़े हैं, वीरभद्र सिंह ही उन्हें पार्टी में लेकर आए थे। तो इन चुनावों में जो है लोकसभा चुनावों में एक अहम भूमिका मंडी जिला की रहने वाली है। तो इसी को देखते हुए संगठन में चंद्रशेखर की नियुक्ति यहाँ पर की गई है। और चंद्रशेखर के बारे में कहा जाता है कि वो पूरी तरह से समर्पित है संगठन के लिए। सरकार में उन्हें लाने की जो है कोशिशें बहुत हुई, मुख्यमंत्री की तरफ से भी आश्वासन कई बार दिया गया, लेकिन जगह वो नहीं बना पाए। अब संगठन के सामने उनकी संगठन में उनकी जो है अहम नियुक्ति इसमें की गई है। तो अब देखना होगा कि इस बार जो दांव कांग्रेस ने चला है और पार्टी यानी संगठन और सरकार के भीतर भी तालमेल बना रहे और इस चुनावों में भी पार्टी एकजुट रहे और मंडी जैसी जगह पर भी जिस तरह से अब जयराम ठाकुर का एक तरह से वर्चस्व नजर आता है, वहां पर पार्टी कैडर जो है फिर से खड़ा हो, मजबूत हो, उसमें जोश भरा जाए, इस लिहाज से भी इस नियुक्ति को देखा जा रहा है। शिमला से कैमरा सहयोगी दीपक राणा के साथ रणबीर सिंह, News18 Himachal.